शाहजहांपुर लॉ छात्रा यौन उत्पीड़न मामले को लेकर बीजेपी के नेता और पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री swami chinmayanand आए दिन परेशानियों की ओर बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में बिग बॉस फेम स्वामी ओम जी को कौन भूल सकता है। जी हां, स्वामी ओम जी भी अब चिन्मयानंद के इस मामले में कूद गए हैं और उनका समर्थन कर रहे हैं और इस समर्थन के तहत वो शनिवार को शाहजहांपुर पहुंच गए और जहां उन्होंने ये कहा कि यह हिंदू साधु संतों के खिलाफ एक बड़ी साजिश रची जा रही है ताकि उनका अस्तित्व मिटा दिया जाए और मैं swami chinmayanand का समर्थन करता हूं। यह उनके खिलाफ एक बड़ी साजिश है, उनको फंसाया जा रहा है और कहीं ना कहीं कह लीजिए कि देश के अंदर हिंदू साधु संतों का जो अस्तित्व है वो आने वाले समय में ख़त्म करने की एक बड़ी साजिश रची जा रही है। स्वामी ओम के अलावा और कई भी ऐसे साधु संत हैं जो दारा सेना के अमेरिका और दिल्ली से शाहजहांपुर पहुंच गए हैं और swami chinmayanand का डटकर समर्थन कर रहे हैं। लेकिन आप सबको पता है कि लॉ छात्रा ने किस तरीके से वीडियो वायरल कर ये बताया था कि उसका जो यौन उत्पीड़न है यानी उसका शारीरिक शोषण swami chinmayanand ने किया है। उस वीडियो में जो वायरल वीडियो था कहीं ना कहीं उससे ये पुष्टि भी होती है कि जो लॉ छात्रा की बातें हैं उनमें कहीं ना कहीं कोई बहुत बड़ी सच्चाई है। और ऐसे में रविवार को swami chinmayanand के खिलाफ उस लॉ छात्रा ने यानी पीड़िता ने तैंतालीस वीडियो भी एसआईटी की टीम को सौंपी हैं, जिनसे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि इनमें सबूतों की जो भरमार है वो काफ़ी होगी, जो कि swami chinmayanand के लिए मुसीबत बन सकती हैं। अब स्वामी ओम के बारे में आप सब जानते हैं कि किस तरीके से उन्होंने बिग बॉस के घर में आतंक मचाया था। उन्होंने तो ये तक कह दिया था कि सलमान खान उनकी बदौलत ही स्टार बने हैं और उनका हाथ सलमान खान पर है। उसके बाद कई ऐसी घटनाएं आई जब स्वामी ओम अपने हरकतों को लेकर वायरल होते रहे, तो कहीं किसी किसी वीडियो में वो महिलाओं के साथ योगा कर रहे हैं या डांस करते हुए नजर आ रहे हैं, अश्लील तरीके की हरकतें करते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके की उनकी करतूतें हैं वो सबके सामने थीं। एक न्यूज़ चैनल पर डिबेट के दौरान वो भिड़ गए थे और आ, महिला के साथ में वो अपशब्द बोलने लगे और उधर हाथापाई भी शुरू हो गई थी। तो स्वामी ओम का जो इतिहास है वो कुछ अच्छा नहीं रहा है और किसी से छुपा भी नहीं रहा है। ऐसे में अब swami chinmayanand के समर्थन में स्वामी ओम का उतरना कितना कारगर साबित होता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा। खैर, अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल इन खबर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।